सब्सक्राइब कीजिए शिवी रेडू स्टूडियो को और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए इट्स प्री हेलो फ्रेंड्स आइम शिवी और आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी क्लास 4 मेजरमेंट के प्राक्टिस क्वेस्टिन्स सो लेट्स स्टार्ट आफ फर्स्ट क्वेस्टिन अब आग अफ लाविंग 13 केजी 920 ग्राम इस डिवाइड इकुल ही इंटो 4 पकेट्स वोट इस दी वेट आफ इच पकेट्स तो सबसे पहले हम 13 केजी 920 ग्राम को ग्राम में कनवर्ट करेंगे तो हमें मिलेगा 13,920 ग्राम और इसको जब हम 4 से डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा 3,480 ग्राम और इसको हम लिख सकते हैं ऑप्शन B 3 केजी 480 ग्राम ऑप्शन B is the correct ऑप्शन Next, Sonika went to her friend's house at 1.15 p.m. Her father told her to be back at home in 1 hour and 45 minutes What time does Sonika needs to be at home? तो अगर हम 1.15 p.m. में 1 hour 45 minutes आड करेंगे तो हमें मिलेगा 3 p.m. So, option D 3 p.m. is the correct option Next, What is the weight of triangle? So, यहाँ पर हमें दे रखा है कि triangle is equals to 4 balls and triangle is also equals to 1 ball and 16 kg 500 ग्राम तो अब यहाँ पर हम कुछ equations बनाते हैं तो हमारी पहली equation 4 balls is equals to ball plus 16,500 ग्राम हमारी दूसरी equation हो कि 3 balls is equals to 16,500 ग्राम क्योंकि जो 4 balls है वो ball plus 16,500 ग्राम जा रहा है तो 3 balls की value हो गई 16,500 ग्राम तो एक ball की value find करने करें हम 16,500 को 3 से divide करेंगे तो हमें मिलेगा 5,500 ग्राम और हमें यहाँ पर यह भी दे रखा है कि triangle is equals to 4 balls that means triangle is equals to 4 multiplied by 5,500 gram which is equals to 22,000 gram which is also equals to 22 kg so option B is the correct option next 14 equal sacks of rice weighs 358 kg and 750 gram how much does each bag weigh so यह find करने के लिए सबसे पहरे हम 358 kg 750 gram को grams में convert करेंगे तो हमें मिलेगा 358,750 gram और फिर इसको हम पोटीन से divide करेंगे तो हमें मिलेगा 25,625 gram जो जिसको हम 25 kg 625 gram भी लिख सकते हैं so option B is the correct option next the given figure shows the volume of water in a container the capacity of the container is 5 liter how much more water is needed to fill the container up to its brim तो यहां पर इसको पूरा फिल करने के लिए हम 5 liter minus 2 liter and 78 ml subtract करेंगे क्योंकि जो container है इसने 2 liter 78 ml water ले रखा है लब इसके अंदर इतना water है तो अगर हम सब्सक्राप्ट करेंगे तो हमें मिलेगा option C is the correct option next question doctor advised Arman to take 3 ml of cup syrup 2 times a day for 4 days how much cup syrup will Arman use in 4 days को एक दिन में अर्मान किते ml करने के लुए हम 3 multiplied by 2 कर देगी ő यह एक बार में 3 ml देता Candle और वो दिन में दो बार cup syrup देता है So एक दिन में वो 6 ml cup syrup लेगा और हमें पूछ रखा है कि वो 4 days में किते ml cup syrup लेगा So we킨 6 multiplied by 4 तो हमें मिलेगा 24 ml So option B 24 ml is the correct option और नेक्स्ट कोश्चिन अच्व सोड शिक्स शर्ट पो रुपीज वन हंडेड़ेन फॉटी फाइफ इच अन्ड इस अमाउंट ही बॉट तू बाग्स पाइन दे प्राइस ऑफ बाग तो यहां पर कॉस्ट ओफ वन शर्ट एक शर्ट की कॉस्ट हमें दे रखिये और अब हम वन हंडेड़ेन फॉटी फाइफ को शिक्स से मटिप्लाइ करेंगे शिक्स शर्ट की कोस्ट पाइन करने के लिए सो हमें मिलगा एट हंडेड़ेन सेवेंटी सो अकॉर्डिंग तो इस कॉस्ट ओफ शर्ट इस इक्वल्स तो कॉस्ट ओफ तो बाग तो प्राइज पाइन कर लिया सो कॉस्ट ओफ वन बाग अगर हमने निकालनी है तो हम एट हंडेड़ेन सेवेंट को टू से डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा ऑप्शन सी 435 तो ऑप्शन सी इस दी करेक्ट ओप्शन आ नेक्स्ट क्वेस्टिन वेट ओफ इन आपल इस डाश ग्राम तो यहां पर 9 बाउल्स का वेट है 18 ग्राम और 3 बाउल्स और एक आपल का वेट है 28 ग्राम तो अब सबसे पहले हम एक बाउल्स का वेट निकालते हैं तो हम 18 ग्राम को नाइट से डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा 2 ग्राम अब वेट ओफ इन आपल प्लस 3 बाउल्स इक्वल्स तो 28 ग्राम सो अब हम 3 बाउल्स का वेट निकालेंगे तो 3 multiplied by 2 तो हमें मिलेगा 6 ग्राम और अब हम आपल का वेट फाइं करने के लिए 28 ग्राम माइनस 6 ग्राम करेंगे तो हमें मिलेगा 22 ग्राम सो option B 22 is the correct option next if somya wants to pour whole water from the jug into the glasses of 400 ml capacity then how many glasses will she need so हमें आपर इस जग के नीचे लिखा हुआ है कि इस जग में कितना water है so वो है 3 liter 200 ml और 3 liter 200 ml यानी 3200 ml और अब 3200 ml को हम 400 से डिवाइट करेंगे सो हमें मेरे का option B 8 so somya को 8 glasses चाहिए होंगे so option B 8 is the correct option our next question the weight of each of the 6 identical cubes is dash तो यहां पर एक तरफ है 6 cubes और दूसरी तरफ है 500 ग्राम के 3 weights और यह दोनों balance कर रहे है so 500 ग्राम के 3 weights यानी 1500 ग्राम और यहां पर 6 cubes है और यह दोनों balance कर रहे हैं तो अब हम 1500 ग्राम को 6 से डिवाइट करेंगे तो हमें मिलेगा option A 250 ग्राम सो एक क्यूब की वाली होगी option A 250 ग्राम सो option A is the correct option next if cost of 1 kg grapes is Rs. 80 then what is the cost of 250 ग्राम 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 सो यहां पर हमें दे राखा है कि 1 kg ग्राम की cost है Rs. 80 और हमें 250 ग्राम ग्राम की cost निकालनी है सो बन की जी यानी 1000 ग्राम सो 1000 ग्राम बनाने के लिए हमें कितने 250 ग्राम से रहेंगे 4 सो अब 250 ग्राम ग्रेप की वाली फाइंड करने के लिए हम 80 को 4 से डिवाइट करेंगे सो हमें मिलेगा option B 20 सो option B Rs. 20 is the correct option Our next question, Sitara buys 2 cauliflowers from the market which are weighed by the vegetable seller as show in the figure How much did the 2 cauliflowers together weigh? So यहाँ पर एक तरफ है बन कीजी और दूसी तरफ है 2 cauliflowers और 250 ग्राम और 100 ग्राम के weights So अब 2 cauliflowers का weight fine करने के लिए हम 1 kg minus 350 ग्राम करेंगे सो हमें मिलेगा 650 ग्राम So 2 cauliflowers का weight होगा option A 650 ग्राम So option A is the correct option Next Madhavi drove 236 km on first day and reached the place 579 km 345 m away from her house on the next day What distance did she travel on the second day? So यह fine करने के लिए हम 579 km 345 m minus 236 km करेंगे So हमें मिलेगा 343 km 345 m So option A is the correct option Our next question Sneha is practicing for a race She uses the given map to find the possible routes The route must start from her school and end at home She wants to run the shortest route Which of the following is the best route? So यहाँ पर हमें options चेक करने पड़ेंगे So option A School to market to church to home So इसमें उसको 9 km रन करना पड़ेगा Option B School to lake to home So इसमें इसको 11 km रन करना पड़ेगा Option C School to mall to lake to home इसमें भी उसको 11 km रन करना पड़ेगा और option D School to mall to museum to home इसमें उसको 6 km रन करना पड़ेगा So उसके लिए नों सबसे शॉटेस्ट रूट है वो है School to mall to museum to home So option D में यह है So option D is the correct option Our next question The table shows the volume of some types of canned drinks Which two types of drinks have a total volume of 2.75 liter So इसका correct option होगा option C, X and Z हमें drink X यानी 1 liter 250 ml और drink Z यानी 1 liter 500 ml इन दोनों को add करेंगे So हमें मिलेगा 2.75 liters option C is the correct option Our next question According to the given data Which are the following options is correct So यहाँ पर हमें options से check करना होगा So option A है 1000 gram यानी 1 kg is equal to 3 cubes So यह गलत है So यह गलत है 2 kg यानी 2000 gram is equal to 3 cubes Next 3 apples weight equal to 2 cylinders So यह भी गलत है And option C, 2 cylinders and 1 cube weight the same So यह correct है से option C is the correct option Next Shreya bought 86 kg 475 gram sugar And Puneet bought 79 kg 825 gram sugar Who bought less sugar and buy how much So यह find करने के लिए हमें 86 kg 475 gram में से 79 kg 825 gram को सब्ट्राक्ट करना होगा So हमें मिलेगा 6 kg 550 gram So हमारा correct option होगा Option B Puneet के पास less sugar है और उसके पास 6 kg 650 gram less sugar है So option B is the correct option Next Minnie took 14 minutes 8 seconds to walk from her home to school On her way back she took another route and reached home in 12 minutes 44 seconds How much time did she save by taking the shorter route So यह find करने के लिए सबसे पहले हम 14 minutes 8 seconds को seconds में convert करेंगे So हमें मिलेगा 840 seconds और अब हम 12 minutes 44 seconds को 20 seconds में convert करेंगे So हमें मिलेगा 720 seconds और अब हम 848 seconds minus 764 seconds करेंगे So हमें मिलेगा 84 seconds और 84 seconds को अगर हम convert करेंगे So हमें मिलेगा 1 minute 24 seconds So option C 1 minute 24 seconds is the correct option Next the figure shows a new bottle of liquid detergent Deepa uses 0.2 liter of detergent Find the volume in ml of detergent left in the bottle So यहाँ पर इस detergent bottle पर लिखा है कि इसमें किता liter detergent है So इसमें है 1.2 liter detergent और वीपा ने 0.2 liter detergent यूज करा So अगर हम 1.2 liter minus 0.2 liter करेंगे So हमें मिलेगा 1 liter और अब हम 1 liter को ml में convert करेंगे So हमें मिलेगा option A 1000 So option A 1000 is the correct option So friends यह ता मेरा आज का वीडियो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें मेरे चानल शिवीज़डू स्टूडियो को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले So गुड लग फॉर एक्जाम और बाई